Good morning students, I am Gunjan Joshi from Navjyoti Global School Pahadpani. तो आज हम अपना कक्षा सात का पाठ दो पढ़ेंगे, दादी माँ। और यह पाठ किसने लिखा है? यह पाठ के जो लेखक है वो है शिव प्रसाद सिंह। तो इस पाठ में जो लेखक हैं उन्होंने अपनी दादी माँ के कुछ व्यक्तित्व के बारे में और ये भी बताया कि वो कितनी दयालु थी, ठीक है, और कैसे उनकी आर्थिक स्थिति, उनकी दादी माँ की मृत्यु के बाद उनकी आर्थिक स्थिति कैसे बिगड़ गई थी, ठीक है। तो चलिए अब हमें पाठ शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ क्या है, कमज़ोरी ही है, कमज़ोरी ही है अपनी, पर सच तो यह है कि ज़रा सी कठिनाई पड़ते बीसों गर्मी बरसात और वसंत देखने के बाद भी मेरा मन सदा तो प्राय ही अनमना सा हो जाता है। क्या है, लेखक बोल रहा है कि कमज़ोरी है अपनी, पर यही सच है कि ज़रा सी कठिनाई जब होती है तो बीसों गर्मी और बरसात और वसंत देखने के बाद भी क्या होता है, मेरा मन हमेशा क्या होता है, अनमना सा हो जाता है। अनमना मतलब अस्वस्थ सा हो जाता है। मी, मेरे शुभचिंतक मित्र मुंह पर मुझे प्रसन्न करने के लिए आने वाली छुट्टियों की सूचना देते हैं और पीठ पीछे मुझे कमज़ोर और जरा सी प्रतिकूलता से घबराना, घबराने वाला कहकर मेरा, घबराने वाला कहकर क्या करते हैं, घबराने वाला कहकर, एक मिनट रुकिए, घबराने वाला कहकर मेरा मजाक उड़ाते हैं, ठीक है। तो क्या बोल रहे हैं यहाँ पे लेखक कि मेरे शुभचिंतक मित्र मतलब उनके जो शुभचिंतक मतलब उनके जो मित्र जो उनकी चिंता करने का, करने का ढोंग करते हैं, मतलब वो क्या करते हैं उनके सामने या फिर जो उनकी चिंता करते हैं वो क्या करते हैं, उन्हें प्रसन्न करने के लिए आने वाली छुट्टियों की सूचना भी देते हैं और क्या करते हैं फिर पीठ पीछे उन्हें कमज़ोर और ज़रा सी प्रतिकूलता मतलब ज़रा सी भी कोई समस्या से घबराने वाला कहकर उनका मजाक उड़ाते हैं। मैं सोचता हूँ अच्छा अब कभी उन बातों को ना सोचूंगा, ठीक है जाने दो, सोचने से होता ही क्या है। फिर लेखक कह रहे हैं कि मैं ऐसा सोचता हूँ कि अब मैं उन बातों को कभी नहीं सोचूंगा, अब सोचने से होता भी क्या है। पर बरबस मेरी आंखों के सामने शरद की शीत किरणों के समान स्वच्छ शीतल किसी की धुंधली छाया नाच उठती है। तो फिर कहते हैं कवि कि मैं सोचता हूँ कि मैं उन बातों को ना सोचूं, लेकिन बरबस मतलब ना चाहते हुए भी क्या होता है, मेरी आंखों के सामने शरद मतलब पतझड़ की जो ठंडी किरणों की जो स्वच्छ के समान जो स्वच्छ साफ और शीतल किसी की धुंधली छाया मेरे सामने आ, आ जाती है, ठीक है। फिर लेखक कहते हैं मुझे लगता है कि जैसे क्वार के दिन आ गए हैं। लेखक क्या कहते हैं, मुझे ऐसा लगता है कि जैसे क्वार के दिन आ गए हैं, ठीक है। मेरे गांव के चारों ओर पानी ही पानी हिलोरे ले रहा है। मेरे गांव के चारों ओर क्या है, पानी ही पानी। मेरे गांव के चारों ओर पानी ही पानी हिलोरे मतलब जल में उठने वाली जो लहर होती है ना उसे हम हिलोरे, क्या है ये यहाँ पे हिलोरे, हिलोरे मतलब जल में उठने वाली लहर, ठीक है। और तो यहाँ पे लेखक कहता है कि मुझे ऐसा लगता है जैसे क्या है, जैसे आ, एक मिनट, मुझे लगता है जैसे क्वार के दिन, हाँ तो लेखक कहता है कि मुझे ऐसा लगता है जैसे कि क्वार के दिन आ गए हैं और क्या होता है मेरे आसपास, क्या होता है मेरे आसपास गांव के चारों ओर क्या पानी की क्या हो रहा है, हिलोरे ले रहा है। क्या ले रहा है, पानी, पानी की लहरें हिलोरे ले रही है। हिलोरे मतलब कि पानी में उठने वाली लहरें, ठीक है। तो और कुआर मतलब क्या होता है, कुआर मतलब होता है अश्विन मास, ठीक है। अश्विन मास मतलब सितंबर और अक्टूबर के बीच में जो महीना आता है अंग्रेजी में, मतलब हमारे भारतीय महीनों में, वैसे तो भाद्रपद के बाद और कार्तिक के पहले का महीना जो होता है उसे क्वार कहते हैं, पर वैसे क्या है सितंबर और क्वार क्या है, वैसे क्या है सितंबर और क्या सितंबर और अक्टूबर के बीच में, और क्या अक्टूबर के बीच का महीना है, ठीक है। और हिलोरे मतलब पानी की लहरें, जैसे पानी है उसमें बीच बीच में उठने वाली जो लहरें होती हैं वो हैं, ठीक है। तो दूर के सिवान से बहकर आए हुए मोथा और साई, दूर के, फिर कभी क्या कह रहा है, दूर के सिवान से मतलब दूर के सिवान से मतलब कहीं दूर की भूमि से उठ, मिनट साफ कर देते हैं ना पहले इसे ताकि आपको साफ साफ दिखाई दे। ठीक है, दूर के सिवान से बहकर आए हुए मोथा और साई की अदगली घासें, गेहूं और बान बन प्याज की जड़ें तथा नाना प्रकार की बरसती घासों के बीच सूरज की गर्मी में खिलते हुए पानी में सड़क कर एक विचित्र गंध छोड़कर एक विचित्र गंध छोड़ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है लेखक, यहाँ पे लेखक बोल रहा है कि दूर के सिवान से बहकर आए हुए मोथा और सोई, मोथा और साई की अधगली घासें, मोथा और साई जो हैं ये क्या है, मोथा और साई एक प्रकार की क्या है, घासें हैं, ठीक है। तो ये और ये कैसी अधगली मतलब क्या है, आधी गली है, ठीक है, मतलब आधी गली, अधगली मतलब क्या है, आधी गली, ठीक है। तो और सिवान मतलब तो कहीं किसी राज्य से, ठीक है, दूर के सिवान मतलब किसी राज्य या फिर किसी सीमा सीमा से आई हुई कोई वो मोथा और साई के किस एक प्रकार की क्या है, घासें हैं, अधगली कैसी हैं, अधगली हैं, आधी गली हैं। गेहूँ और बन प्याज की जड़ें, गेहूँ गेहूँ और बन प्याज ये भी क्या है, एक प्रकार की घासें हैं। और नाना प्रकार, नाना मतलब विभिन्न प्रकार की जो और भी बरसाती घासों के बीच में सूरज की गर्मी क्या आता है, खौलते, सूरज की गर्मी में खौलता जो पानी है वो सड़क सड़कर क्या है, एक विचित्र गंध छोड़ रहा है। रास्तों में कीचड़ सूख गया, रास्तों में कीचड़ क्या हो गया, सूख गया और गांव के लड़के किनारों पर झाग बजे जलाशयों में धमाके से कूद रहे हैं। और जो गाँव के लड़के हैं वो किनारों में जलाशयों, झाग भरे झाग भरे जलाशयों मतलब जिसमें जलाशय मतलब क्या होता है, जल, जिसमें जल भरा हो, उसमें क्या हो रहा है, धमाके से कूद रहे हैं। जैसे कोई छोटे गड्ढे जैसे हो जाते हैं, यहाँ पे जल भरा हो या मैदान होता है उसमें जल भरा हो, तो उसमें क्या करते हैं वो कूद, धमाके से मतलब धम्म करके कूद जाते हैं, ठीक है। अब क्या बोल रहे हैं लेखक, अपने अपने मौसम की अपनी अपनी बातें होती है। कह रहे हर मौसम की अपनी अलग बात होती है। आषाढ़ में आम और जामुन ना मिले चिंता नहीं, लेकिन अगहन में चिवड़ा और गुड़ ना मिले तो क्या हो, तो दुख नहीं, ना मिले दुख नहीं। चैत के दिनों में लाई के साथ, तो यहाँ पे लेके हो रहा है आषाढ़ में अगर आम और जामुन ना मिले, अगहन में चिवड़ा और गुड़ ना मिले, ना मिला तो भी दुख नहीं। चैत के दिनों में लाई के साथ गुड़ की पट्टी ना मिले, फिर गुड़ की पट्टी ना मिले तो भी अफसोस नहीं, पर क्वार के दिनों में, लेकिन क्या क्वार के दिनों में अगर क्या मिले, इस गंधपूर्ण झाग भरे जल में कूदना ना हो तो क्या बड़ा बुरा मालूम होता है। तो कैसा लगता है, बहुत बुरा मालूम होता है, ठीक है। लेखक ये बोलता है क्या होता है, बहुत बुरा मालूम होता है। मैं भीतर झड़क रहा था, मैं भीतर हुड़क रहा था। तो लेखक क्या बोल रहे हैं कि मैं क्या कर रहा था, भीतर हुड़क हुड़क रहा था मतलब तड़प रहा था, ठीक है। दो एक दिन ही तो कूद सका था, क्या वो मैं दो दिन, दो एक दिन ही कूद पाया था। नहा धोकर क्या हो गया था, बीमार हो गया था। हल्की बीमारी ना जाने क्यों मुझे अच्छी लगती है। लेखक कह रहा था मुझे हल्की बीमारी अच्छी लगती है, थोड़ा थोड़ा ज्वर हो, ज्वर मतलब बुखार हो, सर में थोड़ा दर्द हो साधारण सा, और खाने के लिए दिन भर नींबू और साबू हो, ठीक है। साबू भी क्या है, साबू क्या है, साबू धान बाद, साबू भी एक खाने का आ, कुछ पदार्थ होगा, उसको कहते हैं साबू, ठीक है। लेकिन इस बार ऐसी चीज़ नहीं थी। लेकिन क्या बोल रहे हैं लेखक, ऐसा कुछ नहीं था इस बार। क्या हुआ, बुखार, ज्वर तो चढ़ा तो चढ़ता ही गया। कह रहे हैं कि मुझे बुखार तो हुआ लेकिन वो चढ़ता ही गया। रजाई पर रजाई और उतरा रात बारह बजे, रजाई पर रजाई ओढ़ी थी लेकिन फिर भी क्या हुआ, रात बारह बजे उतरा, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है कि देख, दिन में चादर लपेटे सोया था। लेखक कह रहा है दिन में मैं चादर लपेट कर सो, सोया था, दादी माँ आ गई थी, शायद नहा कर आई थी, ठीक है। तो उसी झाग वाले जल से, किसे, उसी झाग वाले जल से पतले दुबले स्नेह, कह रहा दा, अभी अब यहाँ पे उन्होंने दादी माँ का जो दादी माँ के रूप की विशेषता, रूप का उल्लेख किया है। क्या बोल रहे हूँ, पतले दुबले स्नेह सने, पतले दुबले स्नेह सने मतलब प्यार से भरा हुआ उनका शरीर, पर सफ़ेद किनारहीन धोती, और सफ़ेद किनारीहीन मतलब किनारा, किनारा नहीं था उस धोती में, सफ़ेद धोती पहनी थी उनने। सन से सफ़ेद बालों की सिरों पर सद्य टपके हुए जल की शीतलता और उनके स, उनके जो सफ़ेद बाल वहाँ से उसमें से पानी टपकता हुआ, ठीक है, ये ये ऐसा उनका रूप था। आते ही उन्होंने सर पे, पेट छुए। वो कह रहे कि जैसे उनकी दादी आई उनने क्या करा उन, उनका सर और पेट छुआ। आंचल की गांठ खोल किसी अदृश्य शक्तिधारी के चबूतरे की मिट्टी मुँह में डाली, माथे पर लगाई। कह रही आँख आंचल की गंठी खोल के उनने क्या करे, कोई शक्तिधारी मतलब शक्ति धारण करने वाली क्या करे, शक्तिधारी के चबूतरे मतलब किसी शक्तिधारी किसी किसी शक्ति शक्ति धारण करने वाले मंच की मिट्टी मेरे मुँह में डाली, माथे पर भी लगाई। जैसे हमारी जब देखो जब हमें बीमारी होती है, हम बीमार होते हैं तो हमारी अम्मा लोग करते हैं ना क्या विभूति लगाते हैं, ऐसा होता है ना पहाड़ी लोगों में, तो वैसे ही होता है, ठीक है। दिन रात चारपाई के पास बैठे रहती, कभी पंखा झलती, कभी चलते हुए हाथ पैर कपड़ों से कपड़े से सहलाती, सर पर दालचीनी का लेप करती और बीसों बार छू छू कर ज्वर का अनुमान करती, हाड़ी में पानी आया कि नहीं। तो लेखक क्या कहते हैं, अब बताते हैं कि उनकी दादी क्या करती, दिन रात चारपाई के पास बैठे रहती थी, कभी पंखा लगाती उन्हें, कभी जलते हुए हाथ पैर उनके कपड़ों से सहलाती, कभी सिर पर दालचीनी का लेप भी करती और बीस बार छू छू कर उनके बुखार का अनुमान लगाती कि अब वो उतरा कि नहीं, हाड़ी में पानी आया कि नहीं, हाड़ी मतलब घड़ा, उसमें पानी लाया कि नहीं, उसे पीपल की छाल से छौंका कि नहीं, फिर उसे क्या है पीपल की छाल से छौंका कि नहीं, फिर कहती खिचड़ी में मूंग की मूंग की दाल एकदम मिले तो मिले तो गई, फिर वो बोलती हैं कि खिचड़ी में मूंग की दाल मिलाई कि नहीं। फिर बोलती हैं कोई बीमार के घर में सीधे बाहर से आकर तो नहीं चला गया, क्या कोई बीमार के घर में बाहर से आकर चला तो नहीं गया, आदि लाखों प्रश्न पूछ पूछ और घर वालों को क्या करती थी, परेशान कर देती थी, ठीक है। अब क्या है, दादी माँ को गवई गाँव की पचासों किस्म की दवाओं के नाम याद थे। दादी माँ को क्या थे, गाँव में गवई गाँव के लोगों के गाँव में गाँव गाँव के पचासों किस्म की क्या थी, विभिन्न प्रकार की दवाओं के नाम याद थे। गाँव में कोई भी बीमार होता तो उसके पास पहुँच जाती और वहाँ भी वही काम करती थी कि हाथ छूना, माथा छूना, पेट छूना, फिर भूत से लेकर मलेरिया, सरसाम, सरसाम भी एक बीमारी है, ठीक है, मलेरिया, सरसाम जो है वह सन्निपात नाम नामक रोग है, निमोनिया तक का अनुमान विश्वास के साथ वो लगाती, ठीक है। महामारी और विषूचिका के दिनों में रोज़ सवेरे उठकर स्नान के बाद लवंग और गुड़ मिश्रित जलधार गूगल, क्या बोल रहे हैं लेखक की महामारी, हाँ गूगल और धूप सफ़ाई कोई उनसे सीख ले। तो लेखक यहाँ पे बताते कि उनकी दादी जो थी, वो क्या करती थी गाँव गाँव में जाती थी। गाँव गाँव में गाँव गाँव में जाती थी और विश्व, महामारी और विषूचिका के दिनों में मतलब गाँव गाँव की वो दवाएँ उन्हें नाम याद थे और गाँव में कोई भी बीमार होता तो उनके पास पहुँचती और वही काम करती जो लेखक के लिए करती थी, हाथ छूना, सर छूना, ठीक है। फिर भूत से लेकर मलेरिया, सरसाम मैंने आपको बताया, एक सन्निपात नाम की बीमारी है, नामक रोग है, निमोनिया सबका अनुमान लगाती, महामारी और विषूचिका मतलब संक्रामक रोग, हैजा हैजा वगैरह जो होता है वो है कि दिनों में रोज़ सवेरे वो उठकर स्नान करती, कि स्नान करने के बाद वो क्या करती, लौंग नामक वृक्ष और गुड़ मिश्रित, गुड़ से मिश्रित जल जल धारण करती, फिर क्या करती गोगल और धूप, फिर गले गरारा करती, धूप में बैठती, सफ़ाई तो उनसे कोई सीख ले। दवा में देर होती, मिश्री, दवा में अगर देर हो या मिश्री या शहद ख़त्म हो जाता, चादर या गिलाफ नहीं बदले जाते। चादर और गिलाफ मतलब खोल जो होते हैं ना रजाई के खोल, अगर वो नहीं बदले जाते तो जैसे क्या होती, पागल हो जाती। तो वो बहुत सफ़ाई, साफ़ सफ़ाई रखने वाली थी, ठीक है। बुखार तो मुझे अब भी आता है, नौकर पानी दे जाता है, मेस महाराज अपने मन से पकाकर खिचड़ी या साबु डॉ दे जाता है, ठीक है। तो बोलते हैं लेखक कि बुखार तो उन्हें अब भी आता है और क्या है, नौकर उन्हें पानी दे जाता है और मेस मेस में खाना बनाने वाला जो शेफ़ है वो उनको क्या कहता है, अपने मन से पकाकर खिचड़ी या साबु दे जाता है। डॉक्टर साहब आकर नाड़ी भी देख जाते हैं और कुनैन मिक्सचर की शीशी की तितई के डर से बुखार भाग भी जाता है, पर ना जाने क्यों ऐसा बुखार को बुलाने का जी नहीं होता। क्या बोलते हैं लेखक कि डॉक्टर, बुखार मुझे अब भी आता है, मेस महाराज जो होते हैं वो क्या करते हैं, उन्हें खिचड़ी पका कर दे जाते हैं और डॉक्टर साहब आकर उनकी नाड़ी भी देख जाते हैं, ठीक है। डॉक्टर साहब आकर उनकी क्या करते हैं, नाड़ी भी देख जाते हैं और उन्हें कुनैन मिक्सचर मतलब मलेरिया के ज्वर में दिया जाने वाला एक कड़वा कड़वा दवाई होती है, वो भी उनकी शीशी को उसके कुनैन मिक्सचर मतलब वो, ठीक है, उसकी शीशी की जो तितई मतलब कड़वा होता है वो, तो उसके डर से बुखार भी उनका भाग जाता है, पर और ना उन्हें अब ऐसे बुखार को बुलाने का मन करता है, क्योंकि अब उनकी दादी नहीं है ना, तो अब उनको दादी की उस जो दादी उनसे प्यार से उनकी जो केयर करती थी, उनकी देखभाल करती थी, उन्हें वो याद आती है। अब क्या है यहाँ पे, किशन भैया की शादी ठीक हुई, दादी माँ के उत्साह और आनंद का क्या कहना। वो अब लेखक कहते हैं कि किशन भैया की शादी ठीक ठाक हो गई, दादी माँ तो बहुत खुश थी और उनके आनंद का तो कुछ कहना ही नहीं। दिन भर गायब रहती थी, सारा घर जैसे उन्होंने सर पे उठा लिया। दिन भर गायब रहती थी, जैसे कि सारा ज़िम्मेदारी उन्हीं के पास पड़े, पड़ोसी में आती थी, बहुत बुलाने पर भी दादी माँ आती और कहती, बहन बुरा ना मानना, बहन बुरा मत मानना, कार परोजन का घर ठहरा, कार काम काज का घर है, एक काम हाँ अपने हाथ से ना करूँ तो होने वाला नहीं। तो क्या कहती थी दादी, एक काम भी अपने हाथ से अगर मैं ना करूँ तो कोई काम नहीं होगा, ठीक है। फिर कहते हैं लेखक, जानने को यूँ सभी जानते हैं कि दादी माँ कुछ करती नहीं। फिर लेखक कहते हैं कि जानने को तो सभी जानते थे कि दादी माँ कोई काम नहीं करती थी, पर किसी काम में उनकी अनुपस्थिति, पर किसी भी काम में उनकी क्या अनुपस्थिति विलंब का कारण बन जाती। विलंब मतलब देर, काम देर से होता था। उन्हीं दिनों की बात है, एक दिन दोपहर में घर लौटा, बाहरी निकसार में दादी माँ किसी पर बिगड़ रही थी। तो लेखक कहता है कि उन्हीं दिनों की बात है, एक दिन जब वो दोपहर को क्या करे घर लौटे तो उनने दे, देखा कि दादी माँ क्या कर रही है, निकसार में मतलब बाहर से क्या कर रही है, किसी पर बिगड़ रही थी, ठीक है। देखो पास के कोने में दुबकी रामी की चाची खड़ी है। तो उनने देखा कि पास के पास के कोने में क्या है, रामी की चाची दुबक के डर के खड़ी हुई है। सोना होगा धन्नो रुपये मैं सूद के आज दे दे। वो कहती है, दादी माँ उनसे कहती है कि सोना होगा धन्नो रुपये मैं सूद के आज दे दे, तेरी आँख में तो शर्म है नहीं। उनसे बोलती है रामी की चाची से कि तेरी आँख में तो शर्म है नहीं, मांगने के समय कैसे आई थी, पैरों पर नाक रगड़ती फिरी, किसी ने एक पाई भी ना दी। कह रही तूने इतनी नाक रगड़ी पर किसी ने पाई नहीं, अब लगी है आजकल करने फसल में दूंगी, लेकिन अब क्या कहती है कि जब फसल होगी तब मैं दे दूंगी, मैं दूँ फसल में दूंगी, अब क्या तेरी फसल तेरे खातिर दूसरी बार कटेगी। तो दादी ने ऐसे गुस्से से रामी की चाची को ऐसे बेइज्जत करते हुए बोलती है, ठीक है। फिर रामी की चाची बोलती है दादी से, दूंगी मालकिन। रामी की चाची रोती हुई दोनों हाथ से आंचल पकड़े दादी माँ के पैरों की ओर झुकी और बिटिया की शादी है, आप ना दया करेगी तो उस बेचारी का निस्तार कैसे होगा। निस्तार अर्थात विदाई, ठीक है, विदाई कैसे होगी। तो वो कहती है कि मालकिन मैं दे दूंगी आपके पैसे, और अपने दोनों हाथों से अपने साड़ी के आंचल को पकड़ते हुए दादी माँ के पैरों की ओर झुककर बोलती कि अगर बेटी की शादी बेटी की शादी है, अगर आप दया नहीं करेंगी तो कौन दया करेगा, उस बेचारी की विदाई भी कैसे होगी। हट हट अभी नहा के आ रही हूँ। दादी माँ पीछे हट गई। दादी माँ ने उस फिर रामी की चाची से क्या बोला, हट अभी मैं नहा के आ रही हूँ, और दादी माँ पीछे हट गई। जाने दो दादी। फिर लेखक ने दादी से बोला कि जाने दो दादी, मैंने इस अप्रिय प्रसंग को हटाने की गरज से कहा, बेचारी गरीब है दे देगी। तो लेखक कहते हैं कि उन्हें यह दृश्य बहुत अप्रिय लगा, तो उन्होंने दादी से बोला कि दाने दा, कि दादी जी जाने दो, बेचारी दे देगी, गरीब है। चल चल चला है समझाने। तो दादी ने लेखक से कहा कि चल चल तू मुझे क्या समझाएगा, ठीक है।
मैं चुपके से आँगन की ओर चला गया। कई दिन बीत गए, मैं इस प्रसंग को एकदम भूल सा गया। एक दिन रास्ते में रामी की चाची मिली, वह दादी को पूतो फलो दूधो नहाओ का आशीर्वाद दे रही थी। फिर लेखक कहते हैं कि मैं चुपके से आँगन की ओर चला गया। कई दिन बीत गए, उसके बाद उन्होंने क्या वो इस दृश्य को भूल चुके थे, इस घटना को भूल चुके थे। एक दिन रास्ते में रामी की चाची जब उन्हें मिली तो वह दादी का दादी ने उनको क्या पूतो फल, फलो दूधो नहाओ का आशीर्वाद देते हुए देखा। मैंने पूछा, क्या बात है धन्नो चाची? तो उसने विहल होकर कहा। तो लेखक कहते कि मैंने पूछा दादी धन उससे, किससे? धन्नो चाची मतलब कि रामी की चाची से पूछा कि धन्नो चाची क्या बात है? तो उन्होंने क्या हुआ, विहल मतलब प्रेम पूर्वक कहा, उरिन हो गई बेटा, भगवान भला करे हमारी मालकिन का। वो कहती उरिन मतलब उरिन हो गई मतलब क्या है? उरिन मतलब विहल मतलब क्या है? प्रेम पूर्वक। उरिन मतलब उरिन का अर्थ है कि ऋण मुक्त मतलब कर्जे से वो मुक्त हो गई। तो कहती है मैं कर्जे से मुक्त हो गई बेटा, हमारी मालकिन का भगवान भला करे। कल ही आई थी, कह रही कल ही आई थी, पीछे का जितना रुपया था वो सब छोड़ दिया और ऊपर से दस रुपये का नोट मेरे को देकर बोली, देख धन्नो जैसे तेरी बेटी है वैसी मेरी, दस पाँच के लिए हंसाई क्या, हंसाई ना हो देवता है बट बेटा देवता। तो वो बोलती है कि कल तुम्हारी दादी आई थी, उन्होंने मेरे पूरा कर्ज माफ़ कर दिया, ऊपर से दस रुपये का नोट देखकर मुझसे बोली कि देख धन्नो तेरी बेटी मेरी बेटी जैसी है, दस पाँच रुपये के लिए खाली हंसाई क्यों करनी, देवता है बेटा देवता। फिर वो धन्नो जो है लेखक को बोलती है कि तेरी दादी क्या है, देवता है देवता। उस रोज तो बहुत डांट रही थी, मैंने पूछा। तो लेखक कहते हैं, और लेखक ने धन्नो चाची से पूछा कि उस दिन तो वो आपको बहुत डांट रही थी, वह तो बड़े लोगों का काम है बाबू, रुपया देकर डांटे भी ना तो लाभ क्या। तो फिर धन्नो चाची लेखक से बोलती हैं कि वह तो क्या है बड़े लोगों का काम ही, अब रुपया देकर डांटेगी भी नहीं तो फिर क्या फ़ायदा, ठीक है। फिर मैं मन ही मन इस तर्क पर हंसता हुआ आगे बढ़ गया। लेखक कहते हैं कि मैं मन ही मन इस बात पर हंसा और आगे बढ़ गया। किसान के किशन के विवाह के दिनों की बात है। विवाह के चार पाँच रोज पहले से ही औरत रात भर गीत गाती हैं। लेखक कह रहा है कि किशन के विवाह के दिन की बात है, विवाह के चार पाँच दिन पहले से जो औरतें हैं वो गा रात रात भर क्या गाना गाती हैं। विवाह की रात को अभिनय भी होता है, विवाह की रात को नाटक भी होता है, अभिनय मतलब नाटक, ठीक है। यह प्रायः एक ही कथा का हुआ करता है, उसमें विवाह से लेकर पुत्रों पुत्रोत्पत्ति तक के सभी दृश्य दिखाए जाते हैं, सभी पार्ट औरतें ही करती हैं। लेखक कहते हैं कि यह क्या होता है, विवाह का जो नाटक होता है वो प्रायः एक कथा का हुआ करता है। इसमें क्या होता है, विवाह से लेकर पुत्र उत्पत्ति तक मतलब पुत्र प्राप्ति तक के सभी दृश्य दिखाए जाते हैं और सभी पार्ट क्या होते हैं, औरतें ही औरतें ही अभिनय करती है। मैं बीमार होने के कारण बारात में ना जा सका। तो लेखक कहता है मैं बीमार था इसलिए मैं बारात में ना जा सका। मेरा मम्मी मेरे मेरा भाई राघव दालान में सो रहा था। वो कहता है कि मेरा जो है मेरा जो ममेरा भाई मतलब मेरे, मेरा ममेरा भाई मतलब मेरा जो दा, किसका बेटा? मेरे मेरे मामा का बेटा भी क्या हुआ था, दालान में सो रहा था, वो भी बारात जाने के बाद पहुँचा था, ठीक है। औरतों ने उस पर आपत्ति की, औरतें उस पर क्या कहती, आपत्ति जताई, मतलब वो विरोध कर रही थी उसका, ठीक है। तो लेखक बोलता है कि वह क्या कर रही थी, उसका विरोध कर रही थी। तो दादी माँ इस बात पे बिगड़ी और बोला, लड़के से क्या पर्दा, लड़के से क्या छिपाना, लड़के और ब्रह्मा का मन एक सा होता है। लड़का और ब्रह्मा मतलब देवता, भगवान का मन एक सा होता है। फिर लेखक कहते हैं, मुझे भी पास ही एक चारपाई पर चादर उड़ाकर दादी माँ ने चुपके से सुला दिया था। बड़ी हँसी आ रही थी, कहते मुझे हँसी भी आ रही थी, सोचा कहाँ ज़ोर से हंस दूँ तो भेद खुल जाए, निकल निकाल दिया जाऊँगा, बाहर निकाल दिया जाऊँगा, पर भाभी की बात पर हँसी रुक ना सकी तो फड़ो फन भांडा फोड़ हो गया। तो कह रहे थे कि मैंने बहुत हँसी रोकने की बहुत कोशिश करी, पर भाभी की बात पर इसे हँसी रुक ना पाई और भंडा भांडा फूट गया। देबू की माँ ने चादर खींच ली, कह रहे देबू की माँ ने मेरी चादर खींच लो, कहा दादी यह कौन बच्चा सोया है, बेचारा रोता है, शायद दूध पिला दूँ, दूध तो पिला दूँ। हाथ पाई हाथापाई शुरू हुई, दादी माँ बिगड़ी, लड़के से क्यों लगती हो। तो लेखक कहते कि दब्बू की माँ ने मेरा चादर खींच लियो, कहा दादी ये कौन बच्चा है, शायद इसे भूख लगी होगी, ये रो रहा है, मैं इसे दूध पिला दूँ। हाथापाई शुरू हुई और दादी माँ बिगड़ी और उन्होंने बोला कि लड़के से क्यों लगती हो। सुबह रास्ते में दब्बू की माँ मिली, कल वाला बच्चा भाभी, मैं वहाँ से ज़ोर से भागा और दादी माँ के पास जा पड़ा, जा खड़ा हुआ। तो सुबह रास्ते में कहती कि देबू की माँ मिली तो वह मेरे को देखकर बोली कि कल वाला बच्चा भाभी, फिर मैं वहाँ से जाकर भागा और माँ दादी माँ के पास खड़ा हो गया। वस्तुतः किसी प्रकार का अपराध हो जाने पर जब हम दादी माँ की छाया में खड़े हो जाते अभयदान मिल जाता। तो लेखक कह रहे हैं कि जब हम क्या करते थे, कोई भी किसी भी प्रकार का अपराध होता था, मतलब किसी भी प्रकार की शैतानी हमसे होती थी, तो हम क्या करते थे, हम दादी माँ के पास जाके खड़े हो जाते थे और हमें खड़े हो जाते थे और इससे हमें क्या होता था, हमें माफ़ी मिल जाती थी। स्नेह और ममता की मूर्ति दादी माँ की एक एक बात आज कैसी कैसी मालूम होती है। तो लेखक कहते हैं कि स्नेह और ममता से भरी मेरी दादी माँ जो है उनकी बात आज आज उन्हें याद आती है। परिस्थितियों का वात्य चक्र जीवन को सूखे पत्ते सा पत्ते सा कैसे नचाता है, इसे दादी माँ खूब जानती थी। तो लेखक कहते हैं, तो लेखक यहाँ क्या कहते हैं कि परिस्थितियों का, परिस्थिति मतलब स्थिति, जो कंडीशंस होती है, सिचुएशंस होती है, उसका जो वाद्य चक्र, उसकी जो आंधी, उसका जो बवंडर है, वो जीवन को सूखे पत्ते सा कैसे नचाता है, इसको दादी माँ जानती थी, क्योंकि उन्हें बहुत अनुभव था। वो उम्र उनको, उनकी उम्र काफ़ी बड़ी थी तो वह सब जानती थी, ठीक है। दादी की मृत्यु के बाद से ही वे बहुत उदास रहती। तो वो कहते कि दादा की मृत्यु के बाद से दादी उनकी बहुत उदास रहती थी। संसार उन्हें धोखे की टट्टी मालूम होता, ठीक है। तो उन्हें क्या संसार बहुत धोखेबाज सा मालूम होता था। दादा ने उन्हें स्वयं धोखा जो दे दिया। तो लेखक कहते हैं कि दादी को दादा ने भी धोखा दिया था। वे सदा उन्हें आगे भेजकर अपने पीछे जाने की झूठी बात करते थे। वो कहते थे कि वो हमेशा उन्हें आगे भेजकर अपना पीछे खड़े रहने की बात करते थे। दादी की मृत्यु के बाद कुकुर मित्ते की तरह बढ़ने वाला मुँह में रा, राम बगल में छुरी वाले दोस्तों की शुभचिंता ने स्थिति और भी डामाडोल कर दी। वो कह रहे दादी दादा की मृत्यु के बाद कुकुर मित्ते मतलब जो पानी के बिना उगने वाले जो पौधे होते हैं उसकी तरह बढ़ने वाले जो मुँह में राम बगल में रूई मतलब मुँह पे तो मुँह पे बहुत मीठा बोलने वाले और मन में कपट रखने वाले जो उनके दोस्तों की शुभ चिंता ने स्थिति को और भी डामाडोल स्थिति को और भी अस्थिर कर दिया, ठीक है। डामाडोल मतलब अस्थिर कर दिया। दादा के श्राद्ध में दादी माँ के मना करने पर भी पिताजी ने अतुल संपत्ति व्यय की वह घर की तो थी नहीं। तो दादा के श्राद्ध में कह रहे हैं लेखक कि दादी ने दादी माँ के मना करने पर भी पिताजी ने क्या करी, बहुत संपत्ति खर्च कर दी थी और वह घर की नहीं थी। दादी माँ अक्सर उदास रहा करती। दादी माँ अक्सर क्या करती थी, ज़्यादातर अक्सर मतलब ज़्यादातर उदास रहती थी। माघ के दिन थे, कड़ाके का जाड़ पड़ रहा था। माघ के दिन थे और कड़ाके का ठंड ठंड पड़ रही थी। पछुआ का सन्नाटा और पाले की शीत हुड़ियों में घुसी पड़ी। तो घुसी पड़ हड्डियों में घुस घुस पड़ती। कहते कि बहुत सन्नाटा, सन्नाटा मतलब शांति और पाले की शीत और जो पानी है तो उसकी ठंड से हड्डियाँ हड्डियों में वो हड्डियों में घुसी पड़ी थी। शाम को मैंने देखा दादी माँ की गीली धोती पहने, वो कहते हैं कि शाम को मैंने देखा कि दादी माँ ने गीली धोती पहनी है, कोने वाले घर में एक संदूक पर दिए जलाए हैं और हाथ जोड़कर बैठी है। उनकी स्नेह का कातर आँखों में आँसू, वो कहते हैं कि मैंने देखा शाम को आ, क्या है, दादी माँ गीली धोती पहने कोने वाले घर में एक संदूक पर दिया जलाए हाथ जोड़कर बैठी है। उनकी स्नेह कातर, उनकी स्नेह भरी आँखों में मैंने आँसू कभी ना देखे। वो कह रहे मैंने उनके प्यार भरी आँखों में कभी भी आँसू नहीं देखे। मैं बहुत देर तक मन मारे उनके पास बैठा रहा। तो लेखक भी उनकी आँखों में आँसू देखकर दुखी हो गए और उनके पास बैठे रहे। उन्होंने आँखें खोली, दादी माँ, मैंने धीरे से कहा। जब उनकी दादी ने आँखें खोली तो उन्होंने दादी से कहा, दादी माँ, बहुत धीरे से बोला, धीरे स्वर में बोला, क्या है रे तू यहाँ क्यों बैठा है? तो दादी माँ ने लेखक से बोला, क्या हुआ, तू यहाँ क्यों बैठा है? दादी मैं एक बात पूछूँ, बताओगी ना? वो कहते हैं लेखक कि मैंने उनकी स्नेहपूर्ण आँखों की ओर देखते हुए, दादी माँ की स्नेहपूर्ण मतलब स्नेहपूर्ण मतलब प्रेम भरी आँखें देखते हुए दादी माँ से कहा, दादी माँ एक बात पूछूँ तो बताओगी?
तो फिर बोलती है दादी माँ, क्या है पूछ। दादी माँ लेखक से बोलती कि क्या बात है पूछ, तुम रोती थी। तो लेखक पूछते, बोलते हैं उनसे, तुम रोती थी। दादी माँ मुस्कुराकर बोली, पागल तूने अभी खाना भी नहीं खाया, चल चल ठीक है, धोती बदल, धोती तो बदल लो दादी माँ। तो लेखक कहते हैं मैंने दादी माँ से बोला, दादी माँ धोती तो बदल लो, मुझे सर्दी गर्मी नहीं लगती बेटा। तो दादी माँ लेखक से बोलते हैं मुझे दर्द दर्दी गर्मी नहीं लगती, और वो मुझे खींचते हुए, फिर लेखक कहते हैं वो मुझे खींचते हुए रसोई में ले गई। सुबह मैंने देखा चारपाई पर बैठे पिताजी और किशन भैया मन मारे कुछ सोच रहे हैं। तो लेखक कहते हैं कि सुबह मैंने देखा चारपाई पर बैठे पिताजी और किशन भैया मन मार के कुछ सोच रहे हैं। दूसरा चारा ही क्या है, बाबू बोले रुपया कोई देता नहीं, कितने के तो अभी पिछले भी बाकी हैं, वे रोने रोने से हो गए। तो वो कहते हैं कि उनके पिताजी बोलते हैं कि दूसरा चारा क्या है, रुपया कोई देता नहीं, कितनों कितने तो उनके रुपये वापस नहीं किए थे और वो रोने रोने से मतलब उन्हें उनकी सूरत रोनी सी हो गई। रोते रोता क्यों है रे, दादी माँ ने उनका हा, माथा सहलाते हुए कहा मैं तो अभी हूँ ही। और उन्होंने संदूक खोलकर एक चमकती सी चीज़ निकाली, तेरे दादा ने यह कंगन मुझे इसी दिन के लिए पहनाया था, उनका गला भराया, मैंने इसे पहना नहीं, इसे सहेज कर रखती हुई आई हूँ, उन्हें उनके वंश की निशानी है। फिर यह उनके वंश की निशानी है। तो लेखक कहते हैं कि जब उनके पापा, उनके पिताजी की सूरत रोनी सी हो गई पैसे के तंगी के कारण, तो उनकी दादी ने उनसे बोला कि, उनके पिताजी से बोला रोता क्यों है। दादी माँ ने उनका माथा सहलाते हुए उनसे कहा मैं अभी हूँ, और उन्होंने अपनी संदूक खोलकर एक चमकती सी चीज़ निकाली और बोला कि ये तेरे दादा ने यह मुझे इसी दिन के लिए पहनाया था, लेखक से बोला, और उनका दुख से और स्नेह से गला भराया, और उन्होंने दादाजी की याद में उनका गला भराया, उन्होंने इसे पहना भी नहीं था। वो कहती मैंने इसे क्या बहुत ही सहेज कर मतलब बहुत संभाल कर रखा हुआ था प्यार से, और यह उनके वंश की निशानी है। उन्होंने आंसू पोंछ कर कहा पुराने लोग आगा पीछा सब सोच लेते थे बेटा। फिर लेखक कहते हैं कि दादी ने बोला, आंसू पोंछ कर बोला कि पुराने लोग आगे पीछे का सब सोच लेते थे, ठीक है। सचमुच मुझे दादी माँ का श्राप भ्रष्ट देवी सी लगी। तो लेखक कहते हैं कि सचमुच मुझे दादी माँ कैसे लगी, श्राप भ्रष्ट, श्राप मतलब शाप, शाप भ्रष्ट देवी सी लगी। लेखक कहते हैं कि मुझे दादी माँ अभी क्या लग रही थी, दुखों से निकालने वाली देवी सी लगी। धुंधली छाया विलीन हो गई। वो कह रहे हैं धुंधली छाया क्या हो गई, विलीन मतलब गायब हो गई। मैंने देखा दिन काफ़ी चढ़ाया है। लेखक कह रहे मैंने देखा कि दिन काफ़ी चढ़ा है मतलब काफ़ी धूप है बाहर, ठीक है। पास के लंबे खजूर के पेड़ से तो ये पास के लंबे खजूर के पेड़ से उड़कर एक कौवा अपनी घिनौनी काली पंखे फैलाकर मेरी खिड़की पर बैठ गया था। ठीक है, फिर लेखक कहते हैं, हाथ में अब भी किशन भैया का किशन भैया का पत्र काँप रहा है। वो कहते हैं, किशन भैया का पत्र अभी भी मेरे हाथ पे काँप रहा है। काली चींटियों से कतारें धूमिल हो रही है। काली चींटी की कतारें धूमिल, काली क्या कहते हैं लेखक की काली चींटियों की जो कतारें हैं वो धूमिल हो रही है मतलब घनी हो रही है, ठीक है? क्या हो रही है? घनी हो रही है। आँखों पर धूमिल अर्थात घना आँखों पर विश्वास नहीं होता कि आँखों पर मुझे विश्वास नहीं होता, मन बार बार अपने आप से ही, वो कह रहे हैं, मैं, मेरा मन बार बार मुझसे पूछता है क्या सचमुच दादी माँ नहीं रही, ठीक है? तो ये था पाठ, ये पाठ पूरा हुआ यहाँ पे। और ये पाठ किसने लिखा है? शिव प्रसाद सिंह जी ने। कहा यह है पाठ के लेखक का नाम शिव प्रसाद सिंह, ठीक है। अब हम प्रश्न अभ्यास की ओर बढ़ते हैं। तो अब हम पहला प्रश्न पढ़ेंगे, लेखक को अपनी दादी माँ की याद के साथ साथ बचपन की और किन किन बातों की याद आ जाती है, ठीक है। तो किन किन बातों की याद आती है? लेखक को अपनी दादी माँ की याद के साथ मित्रों की याद आती है, किशन भैया की शादी की याद आती है, गाँव की बारिश में भीगना, ज्वर का आना, दादी माँ का उनका सेवा करना और रामी चाची की, रामी की चाची की घटना भी याद आती है, ठीक है। दादी की मृत्यु के बाद लेखक के घर की आर्थिक स्थिति खराब क्यों हो गई थी? दादा की मृत्यु के बाद क्या हुआ था? लेखक के घर की आर्थिक स्थिति इसलिए खराब हो गई क्योंकि उनके श्राद्ध में लेखक के पिताजी ने अतुल अ, क्या करा था? अतुलित व्यय किया था। उन्होंने क्या किया था? बहुत अधिक अतुल संपत्ति व्यय की थी और पहले को उधार लिया रुपया भी कोई दे नहीं रहा था। दादी माँ के स्वभाव का कौन सा पक्ष आपको सबसे अच्छा लगता है और क्यों? आप दादी माँ का स्वभाव दयालु था, ठीक है। वो क्या, वो जैसे आपको वो घटना याद होगी कि रामी की धन्नो धन्नो चाची को उन्होंने कैसे उनके सारा व्यय माफ़ कर दिया और उन्हें दस दस रुपये भी दिए और कहा कि तेरी बेटी मेरी बेटी जैसी है और दस पाँच रुपये के लिए क्यों लड़ना है ना। तो दादी माँ क्या थी? बहुत दयालु है, उनके स्वभाव का यही पक्ष सबसे अच्छा लगता है। दादी माँ अपने घर के सदस्य से लेकर गरीबों तक की सबकी मदद करती थी और किसी की मदद करने से पीछे नहीं हटती थी, ठीक है। फिर हम पढ़ते हैं कहानी से आगे। अपनी इस कहानी में महीनों के नाम पढ़े, जैसे क्वार, आषाढ़, माघ, इन महीनों में मौसम कैसा रहता है लिखिए, ठीक है। अब बोलते हैं लेखक की क्या है, आपने इस कहानी में महीनों के नाम पढ़े हैं जैसे कि क्वार, आषाढ़, माघ, तो इन महीनों में मौसम कैसा रहता है आप लिखिए। तो महीनों के मौसम के नाम क्या है? क्वार, जैसे क्वार में क्या होता है? गर्मी का अंत होता है, इस समय हल्की हल्की ठंड होती है, ठीक है। सितंबर अक्टूबर के बीच का महीने का बीच समय होता है तथा क्या होता है, आसमान क्या रहता है, साफ रहता है। अब आषाढ़ में क्या होता है? आषाढ़ में क्या होता है, वर्षा का मौसम होता है, वर्षा ना होने से गर्मी भी होती है, ठीक है। माघ में क्या होता है, इस महीने में काफ़ी सर्दी होती है, ठीक है।
अब हम प्रश्न दो पढ़ेंगे। अपने अपने मौसम की अपनी अपनी बातें होती है। लेखक के इस कथन के अनुसार मौसम के क्या बोला है? कौन कौन सी चीज़ें विशेष रूप से मिलती है? बताइए कि किस मौसम में। हाँ तो आपको अलग अलग मौसम के अलग अलग क्या क्या विशेषताएँ मिलती है आपको ये लिखना है, ठीक है? क्या क्या विशेषता होती है अलग अलग देखिए, क्वार, आषाढ़ और क्या है वो माघ, इसके बारे में तो आपको पता ही है। तो उस महीने में क्या क्या फल होते हैं, सब्जियाँ होती हैं, कैसा मौसम होता है, ये सब आपको खुद लिखना है, ठीक है? अनुमान और कल्पना। अब इसमें अनुमान और कल्पना से आपको उत्तर देना है, ठीक है? क्या बोला है इसमें? इस कहानी में कई बार ऋण लेने की बात आपने पढ़ी। अनुमान लगाए किन किन पारिवारिक परिस्थितियों में गाँव को लो, लोगों को ऋण लेना पड़ता होगा और यह उन्हें कहाँ से मिलता होगा। बड़ों से बातचीत कर इस विषय में लिखिए। अब इसमें बोला है कि आपको अपने बड़ों से बातचीत कर कर अनुमान लगाना है कि किन किन पारिवारिक स्थितियों में गाँव के लोगों को ऋण लेना पड़ता होगा, कैसे लेना पड़ता होगा, जब उनकी फ़सल अच्छी नहीं होती होगी तो उन्हें क्या ऋण लेना पड़ता होगा। और क्या जब किसी की शादी हो कोई बहुत गरीब हो, उनकी फ़सल अच्छी नहीं होती होगी तो घर में कोई शादी विवाह का समारोह होता होगा, तब वो ऋण लेते होंगे। किससे लेते होंगे? गाँव के सरपंच से या फिर किसी धनी दयालु इंसान से, ठीक है? तो ये आपको अनुमान लगाइए और खुद करिए आप, ठीक है? दूसरा क्या, घर पर होने वाले उत्सव समारोह में बच्चे क्या क्या करते हैं? आप भी अपने मित्रों के अभिनव के आधार पर, अपने अनुभवों के और अपने अनुभव के आधार पर आप ये लिख सकते हैं कि जब घर में कोई उत्सव होता है तो आप लोग क्या करते हैं, ठीक है? अब भाषा की बात, देखिए नीचे दी गई पंक्तियों पर ध्यान दीजिए। जरा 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 सी कठिनाई पड़ते अनमन अनमना सा हो जाता है, सन से सफ़ेद। अब इन पर, को पढ़ के क्या बोलते हैं लेखक, इनको ध्यान से पढ़ना है और फिर समानता का बोध कराने, समानता का बोध कराने के लिए सा से सी का प्रयोग किया जाता है। ऐसे पांच और शब्द लिखिए और उनके वाक्य में प्रयोग कीजिए। ऐसे ही आपको पांच जो शब्द हैं वो भी लिखना है सा से सी वाले, जैसे कि सुंदर सा, ठीक है ना, सुंदर सा, गोल सा, काला सा, पीला सा, नीला सा, कुछ भी लंबा सा, छोटा सा, कुछ भी लिख सकते हैं आप ये शब्द और उनका प्रयोग करिए, ठीक है। छोटी सी, मोटी सी या फिर कुछ भी, ठीक है। और ऐसा, ये तो सी हो गया, सा में हो गया जैसा वैसा, जैसे जैसा यह कपड़ा दूध जैसा सफ़ेद है, और दादी माँ के बाल दूध जैसे सफ़ेद है, लंबा सा भी बोल सकते हैं हम। यह जो खम्बा, ये यह आदमी खम्बे सा लंबा, खम्बे जैसा लंबा सा है। और सी से हम आप बोल सकते हैं छोटी सी, वो छोटी सी लड़की है। और क्या है, बस ऐसे ही तो आप लगा सकते हैं अनुमान, ठीक है। कहानी में छू छू कर ज्वर का अनुमान करती, पूछ पूछ कर घर वालों को घर वालों को परेशान कर दे, कर देती जैसे वाक्य आए हैं। किसी क्रिया की क्रिया को ज़ोर देकर कहने के लिए एक से अधिक बार ही शब्द का प्रयोग होता है, ठीक है। जैसे वहाँ जा, जाकर थक गया, उन्हें ढूंढ ढूंढ कर देख लिया, इस प्रकार के पाँच वाक्य बनाइए। ऐसे आप लिख सकते हैं पाँच वाक्य, जैसे सुना सुना कर, सुन सुन कर थक गया मैं, यह कहानी सुन सुन कर थक गया, मैं उसे मार मार कर थक गया, माँ उसे मार मार कर थक गई, वो फिर भी सुधरता नहीं। फिर बोलते हैं अध्यापक हमें बोल बोल कर थक गए पर हम फिर भी पढ़ते नहीं, ठीक है। और मैं ये कहानी सुन सुन कर थक गया, मैंने सुन सुन कर बता दिया। इसी तरह के आपके पाँच वाक, पाँच शब्द वाक्य में प्रयोग में लाने हैं, ठीक है, उनका वाक्य प्रयोग करना है। बोलचाल में प्रयोग होने वाले शब्द और वाक्यांश दादी माँ कहानी में है। इन शब्दों और वाक्यांशों से पता चलता है कि यह कहानी किसी विशेष क्षेत्र किसी विशेष क्षेत्र से संबंधित है। ऐसे शब्दों और वाक्यांशों में क्षेत्रीय बोलचाल की खूबियाँ होती हैं। उदाहरण के लिए निक, निकसार, ब्रह्मा, उरिन, चिवड़ा, छोंका इत्यादि शब्दों का शब्दों को क्या बोल रहे देखा जा सकता है। इन शब्दों का उच्चारण अन्य क्षेत्रीय बोलियों में अलग ढंग से होता है, जैसे चिड़े, चिवड़ा के चिवड़ा को चिड़वा, चूड़, चुड़त्र पोहा और इसी तरह छोका को छोंक, तड़का भी कहते हैं। निकसार, उरिन और ब्रह्मा शब्द क्रमशः निकास, उन, उड़, उरण और ब्रह्मा शब्द का क्षेत्रीय रूप है। इस प्रकार से दस शब्दों को बोलचाल में उपयोग होने वाली भाषा के एकत्र कीजिए और कक्षा में लिखकर दिखाइए। ये कार्य आपको खुद करने को बोला है, ठीक है, कि जैसे कुछ कुछ ऐसे शब्द हैं जो कि एक क्षेत्र से क्षेत्र के हों, वह वही इसी प्रकार के आपको शब्द छाँट कर लिखने हैं और उसको दिखाने हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे ये पाठ ख़त्म होता है। आई होप आपको सब समझ में आया हो। So bye, good luck students, अच्छे से पढ़ना।